हेलो गाइस, आज के वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने Image Menu के ऊपर देखा था और हमारा एक ऑप्शन रहता था analysis का, हम इसको क्लियर करने वाले हैं आज के वीडियो में फुल एग्जांपल के साथ, ताकि आपको अच्छे से समझ आए। ठीक है, तो यहाँ पे analysis, ठीक है, ये ऑप्शन है हमारा कब यूज होता है। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन इसके अंदर आते हो तो सेट मेजरमेंट स्केल, ये तो पहले आपका यहाँ पे डिफॉल्ट पे रहता है। डिफॉल्ट पे क्या रहता है, मतलब आप इसका कब यूज करते हो, जब आपको कोई चीज की चीज का साइज पता करना होता है, स्केलिंग करनी होती है किसी चीज की, तब इसका यूज करते हो। जैसे यहाँ पे आप टूल में भी आके यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो रूलर टूल, ठीक है, यहाँ से भी सेट सिलेक्ट कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ भी आप analysis में आओगे और यहाँ पे रूलर टूल ऑप्शन दिखेगा, वो उसको भी सेट करोगे। तो यहाँ पे सेट मेजरमेंट स्केल पे बाय डिफॉल्ट सेट रहता है ये पहले से, ठीक है। अगर आप ऐसे स्केलिंग करते हो, जैसे मान लो यहाँ पे मैंने स्केलिंग की यहाँ पे यहाँ तक, ठीक है, इस ये, ये जो मेरी नोटबुक है इसकी स्केलिंग की, तो ये अपनी तरफ से काउंट करके बता दिया भाई कि जो, जो इसकी इसका साइज है। यहाँ पे देख सकते हो जो विड्थ है इसकी उसने बता दिया, यहाँ पे जो विड्थ है यहाँ पे सतारह सौ उन्नीस पिक्सल विड्थ है, ठीक है। ये अभी आपका जो है पिक्सल में ही दिखा रहा है, अपने अकॉर्डिंग ये साइज आपका दिखा रहा है। जैसे मान लो मैंने यहाँ से यहाँ तक अगर शिफ्ट प्रेस करोगे तो ये लाइन एकदम स्ट्रेट जाएगी, ठीक है, अगर शिफ्ट प्रेस करोगे तो, ठीक है। मैंने यहाँ से यहाँ तक इसको देखा, ठीक है। अब इसका साइज यहाँ पे बता रहा है, यहाँ पे देख सकते हो मैंने हाइट लिया है, तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हाइट जो है तीन हजार चार सौ छप्पन पिक्सल की हाइट है, ठीक है। ये अपनी तरफ से अकाउंट करके बता रहा है जो इसको इंफॉर्मेशन मिली है। जैसे मान लो जब इसको इंपोर्ट किया है, जो इसको इंफॉर्मेशन मिली है इसको अपने हिसाब से वो दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पिक्सल के हिसाब से यहाँ से विद मेरी जीरो बता रहा है। अगर मेरी लाइन थोड़ी भी टेढ़ी होती है तो आप देखोगे यहाँ विद भी बताने लग गया, ठीक है, ये माइनस में बता रहा है, ठीक है। यहाँ पे इधर करते तो प्लस में दिखाएगा, ठीक है, ठीक है। मतलब ये आप इसको विद ये सब नहीं देखना, आप हो इसको वर्टिकल में कर रहे हो तो हाइट देखोगे सिर्फ, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ आपने हाइट देखनी है तीन हजार अठहत्तर, यहाँ पे भी दिखा रहा है लेंथ आपकी एल वन यहाँ पे तीन हजार, ठीक है, अठहत्तर। यहाँ पे यहाँ से साइज वगैरह इसका देख सकते हो, स्केलिंग कर सकते हो, ठीक है। ये आपको पता लग गया, यहाँ से क्लियर कर सकते हो, यहाँ से क्लियर कर दो, ठीक है। ये अभी अपना बता रहा है कि मतलब आपका ये इतना है जो आपका इमेज हम पे इंपोर्ट किया, जितने पिक्सल का इमेज था उसके हिसाब से यहाँ पे दिखा रहा है कि इसका साइज इतना है, इसका साइज इसका इतना है, ठीक है। स्केलिंग, स्केलिंग आप इस तरह कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जाते हो तो बाय डिफॉल्ट सेट रहता है, ठीक है, तो ये अपने अकॉर्डिंग काम करता है। तो अगर यहाँ पे कस्टमाइज में जाते हो, ठीक है, आप स्केलिंग करते हो, ठीक है, यहाँ से मैंने यहाँ तक इसकी स्केलिंग की। अब मेरे को ये पता है मेरा यहाँ से यहाँ तक पंद्रह सेंटीमीटर का मेरे को पता है। मान लो कुछ भी आपको पता हो तो आप पूरा उसका अब मान लो कोई भी चीज़ है आपकी, उसमें किसी का भी साइज पता हो तो आप हर एक जितना भी मतलब ऑप्शन है इस, इसमें जितने भी ऑब्जेक्ट वगैरह हैं उनका हर एक साइज पता लगा सकते हो। उसका साइज पूरा मतलब अच्छे तरीके से पता लगाया जा सकता है अगर एक साइज आपको पता हो। जैसे यहाँ से मैंने यहाँ तक की, ठीक है, तो मेरे को पता है यहाँ पे जो है पंद्रह सेंटीमीटर का है ये, ठीक है, मेरे को इतना पता है। तो ये पिक्सल लेंथ अपने इस अकॉर्डिंग इसने बताया कि नौ सौ अट्ठासी पिक्सल है, ठीक है, इसमें, ठीक है। अब मैं यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का जो है नौ सौ अट्ठासी पिक्सल है, ठीक है, इसने अपने अकॉर्डिंग बताया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अपना लॉजिकल लेंथ भरूंगा जो मेरे को पता है, मेरे को पता है यहाँ से जो है यहाँ तक पाँच सेंटीमीटर का है, ठीक है। और यहाँ पे पिक्सल की जगह मैं सेंटीमीटर करूंगा, यहाँ पे सेंटीमीटर, ठीक है, यहाँ पे मैंने सेंटीमीटर कर दिया। अब यहाँ बता रहा है, अब यहाँ पे क्या बता रहा है आपको, जो नौ सौ अट्ठासी जो पिक्सल है आपका पाँच सेंटीमीटर के बराबर, मतलब आप पाँच सेंटीमीटर इसमें काउंट करोगे तो वो होगा नौ सौ अट्ठासी पिक्सल के बराबर, ठीक है। इससे आपको ये पता लगेगा, ठीक है। यहाँ पे बता भी रहा है नौ सौ अट्ठासी इक्वल टू पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। जो आपका नौ सौ अट्ठासी पिक्सल यहाँ पे जो लेंथ बताएगा वो आपका समझ लो पाँच पिक्सल होगा, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर होगा, सॉरी, ठीक है। अगर आपका पाँच सेंटीमीटर बताएगा तो वहां पे समझ लो आपका नौ सौ अट्ठासी पिक्सल होंगे उसके अंदर, ठीक है। फिर यहाँ पे ओके करेंगे, ओके करने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे अभी आप तो इसको बढ़ाते हो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कितना हो गया एक हजार सात सौ, एक हजार सात सौ इकतालीस हो गया, मतलब डबल ही चल गया उसका, नौ सौ कितना था उसके डबल हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका पे लेंथ यहाँ पे दिखा रहा है ओरिजिनल एल वन आपका एक उन्नीस सौ बावन पिक्सल, ठीक है। यहाँ पे आप अभी आप देखोगे तो पिक्सल में दिखा रहा है, आप इसका भी साइज पता कर सकते हो। यहाँ से गए शिफ्ट प्रेस किया और यहाँ तक शिफ्ट प्रेस करोगे तो आपकी जो लाइन है स्ट्रेट जाती है, ठीक है। यहाँ पे मान लो यहाँ से टिक किया, शिफ्ट प्रेस किया और ये लाइन आपकी स्ट्रेट आई, ठीक है। अब इसका लेंथ पता करना है तो इसमें पिक्सल में बता रही है तीन हजार पाँच सौ पाँच पिक्सल इसकी हाइट है। अगर यहाँ पे यूज मेजरमेंट स्केल पे क्लिक करते हो तो आपकी ये जो साइज आपको बताने लग गया सेंटीमीटर में, आपका यहाँ पे बता दिया कि सतारह सेंटीमीटर का ये आपको पता लग गया। मतलब इसको अब यहाँ पे अगर क्लिक नहीं करते हो तो पिक्सल में दिखाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपका इंच में जो सेंटीमीटर आपने पहले वहां पे किया था, ठीक है, कस्टमाइज किया था, उसके अंदर दिखाएगा आपका, ठीक है। अगर इसको आप मान लो इसको झुकाता हूँ मैं यहाँ से, इसको मैं थोड़ा टेढ़ा ले जाता हूँ, ठीक है, इसको इस तरफ ले जाता हूँ, तो यहाँ पे इसका विड्थ तो बताया ही पंद्रह सेंटीमीटर, मतलब इसके एंगल ही बता दिए कि ये साठ डिग्री के एंगल पे ये झुका हुआ है, ठीक है। ये आपका हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाता है और इसके बीच का जो है ये चीज आपका एंगल बताता है, ठीक है, ठीक है। इसको पहले क्या करते हैं, क्लियर करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करोगे, अब, अब देखना चाहते हो कितने डिग्री एंगल पे ये आपका रोटेट है जो बुक है, तो आप क्या करोगे, यहाँ से मान लो यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ली, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक ली, उसके बाद आप अल्ट प्रेस किए, उसके बाद यहाँ तक एक और लिए, ठीक है, एक और, ठीक है। यहाँ अब यहाँ पे एंगल देखोगे सतासी डिग्री एंगल पे ये रोटेट हुआ है, ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। अगर इसके अलावा आप क्या करोगे, ठीक है, इसको क्लियर करता हूँ, आप इसको, ठीक है, एक यहाँ पे इस तरह लो और एक स्ट्रेट लाइन खींचो, ठीक है। अब यहाँ पे स्ट्रेंथ लेयर पे करते हो तो आपके बुक को सीधा कर देगा, आप देख सकते हो बुक आपकी सीधी हो गई, ठीक है। इस तरह से आप जो है लेंथ वगैरह जो है जिसको रोटेट वगैरह करना है, सीधा करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है, इस, इसके लिए भी यूज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम इसको अच्छे तरह जानते हैं। जैसे मेरे पास एक इमेज है, ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इमेज में गया, एनालाइज में गया और यहाँ पे अब यहाँ पे सेट मेजरमेंट के अंदर कस्टमाइज पे गया। अब मैं क्या करूँगा, अब मेरे को पता है कि इसका जो दरवाजे का साइज है यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितने सात फुट का है, तो मान लो मैंने यहाँ पे सात फुट भर दिया, सात फुट, सात फुट, ठीक है, यहाँ पे सात भरा, यहाँ पिक्सल की जगह यहाँ पे फुट फीट भर दिया, एफ टी, ठीक है, यहाँ पे मैंने फीट भर दिया, ठीक है। यहाँ पे इसने ओरिजिनल साइज जो लिया था अपनी तरफ से, और यहाँ पे लॉजिकल लेंथ मैंने भर दी जो मुझे पता है, ठीक है, यहाँ पे फीट भर दिया कितने फीट का है, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है नीचे 441 पिक्सल आपके सात फीट के अंदर आएंगे, ठीक है। जब मेरा 441 फीट पिक्सल होगा, जैसे मैं साइज होगा मेरा 741 पिक्सल, तो मैं समझ लूंगा वो सात फुट हो गया है, ठीक है। फिर यहाँ पे ओके करूंगा, तो अगर आप इस तरह भी देख सकते हो, अगर आपका सात फीट हो गया तो समझ लेना उसमें 441 पिक्सल की लेंथ है, ठीक है, ठीक है, पिक्सल में आप चाहते हो तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ओके करोगे जब, यहाँ पे हमने देख लिया, यहाँ पे आप देख सकते हो सात फीट है, ठीक है। यहाँ पे इसको अनटिक करते हो तो आपका ये पिक्सल में दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पे 441 हो गया। अब यहाँ पे फिर से क्लिक करते हो तो फीट में आ गया, मतलब आप 441 पिक्सल में आपका सात फीट है, या फिर ये मान के चलो सात फीट में आपके 441 पिक्सल की जो है लेंथ है, ठीक है। आप ये भी मान सकते हो, अगर यहाँ पे क्लिक करोगे तो जो है फीट में दिखेगा, अगर यहाँ पे अनटिक करते हो तो यहाँ पे पिक्सल में दिखेगा, दोनों तरह से ये काम करेगा, ठीक है। बस आपको पता है इस तरह से आपको मतलब कि होगा कि आप यहाँ पिक्सल में देख पाएंगे, इस यहाँ पे अगर यहाँ पे टिक करते हो तो आपने जो फीट भरा था उसके अंदर देख पाओगे। तो इस तरीके से आप किसी भी साइज का पता लग सकते हो, एक साइज पता है तो। अब मान लो मैंने इसकी हाइट पूरी पता करनी है तो यहाँ से लेके जाऊंगा।
ठीक है। इसको फिर से शिफ्ट प्रेस करूंगा और स्ट्रेट लाइन जाएगी। और यहाँ तक की हाइट देखनी है तो मैंने, ठीक है, यहाँ तक मैंने हाइट देखनी है तो यहाँ पे ये बता रहा है कि 19 फीट की हाइट है। अगर इसको पिक्सल में देखना चाहते हो तो इसको अनटिक कर दो। यहाँ पे दिखा रहा है कि 1221 की जो है इसकी लेंथ है, ठीक है। अब यहाँ पे टिक भी कर सकते हो, जैसे टिक करोगे यहाँ पे आपका फीट में दिखाने लगेगा, ठीक है। यहाँ पे एक तरह से मान के चला है कि ये 7 फीट के अंदर आपका 441 पिक्सल है, ठीक है। आपकी जो 441 पिक्सल का जब लेंस लेंथ होगा तो समझ लेना आपका जो है 7 फीट हो गया, या फिर आपका 7 फीट की लेंथ हो गया। अगर आपने पिक्सल में समझना है तो आपकी 441 पिक्सल की लेंथ रहेगी, ठीक है। तो आप इतना समझ गए, आप कोई भी कोई भी साइज पता लगा सकते हो। जैसे यहाँ पे क्लियर किया इसको, अब इसका साइज आपने पता लगाना है यहाँ से यहाँ तक। अब यहाँ से यहाँ तक बता देगा कि भाई आपकी 30 फीट की यहाँ की जो 30 फीट का जो लेंथ है यहाँ 30 फीट की है, ठीक है। तो इसके बाद इसके अलावा इसको रिकॉर्ड करना चाहते हो तो उसको भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे सेट डाटा पॉइंट है, इसको हमने इसको देखने के लिए पहले हमें क्या करना पड़ेगा, रिकॉर्ड मैनेजमेंट देखना पड़ेगा, ठीक है। अब रिकॉर्ड मैनेजमेंट पे क्लिक करोगे तो इस तरह का ऑप्शन आपका शो होगा। यहाँ पे आपका scale, scale factor, counter, length, angle, आपका सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है। लेंथ, एंगल कितने डिग्री पे है सब रिकॉर्ड हो रहा है। बस आपने यहाँ पे रिकॉर्ड मेजरमेंट करना है, ये रिकॉर्ड हो गया आपका। आपने अलग से एक और रिकॉर्ड करना है तो आप मान लो यहाँ से इसकी लेंथ, इसको क्लियर किया, फिर यहाँ से आप चाहते हो कि यहाँ से जो है इसकी लेंथ भी रिकॉर्ड कर लूँ मैं, शिफ्ट प्रेस किए स्ट्रेट आएगी और इसकी लेंथ यहाँ पे रिकॉर्ड पे कर, क्लिक कर दिया और इसकी लेंथ भी आपने रिकॉर्ड कर लिया यहाँ पे 19 और 30, ठीक है। मेरा जो सबसे पहला वाला है दो बार रिकॉर्ड हो गया है। तो यहाँ पे लेवल है, ठीक है, और यहाँ पे डेट वगैरह टाइम वगैरह सब कुछ है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट है, ठीक है, यहाँ पे साइज वगैरह है, ठीक है। इसको जितना आपने जो जो रिकॉर्ड करना चाहते हो, जैसे मान लो इसकी साइज पता करनी है आपने इसका साइज, तो इसको भी आप इस तरह देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखा इसका भी साइज रिकॉर्ड मैनेजमेंट क्लिक कर दिया। आप यहाँ पे ध्यान देना एक, यहाँ पे आपको यहाँ पे data, date, time, document, source, scale, scale unit, scale factor, count, यहाँ पे लेंथ, एंगल सब दिख रहा है। इसको आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करोगे आप इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। ये वाला जो ऑप्शन है ना, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका ये चीज़ एक्सपोर्ट भी हो जाएगा। इस तरीके से आप ना किसी भी चीज़ का एक लेंथ पता हो तो आप उसको हर एक चीज़ के लेंथ बता सकते हो, ठीक है, इमेज में, ठीक है। कोई फोटो है आपकी, आपने दूर से खींची, आपको सिर्फ एक लेंथ पता है तो आप पूरे जो है घर की इमेज के लेंथ बता सकते हो। जैसे यहाँ पे खिड़की का मैं देखना है यहाँ पे कितना है, तो यहाँ से स्ट्रेट यहाँ पे शिफ्ट प्रेस करूँगा, स्ट्रेट लाइन लेके आऊँगा, ठीक है, यहाँ तक। तो आप यहाँ पे रिकॉर्ड भी कर सकते हो, इसको रिकॉर्ड कर लिया तो यहाँ पे देख सकते हो इसकी हाइट जो है 4 फीट है, ठीक है, 4.5 फीट आ रही है। इस तरह से रिकॉर्ड भी कर सकते हो और इसको सेव भी कर सकते हो, ठीक है।
ठीक है, इस तरह से काम करता है ये रिकॉर्ड वाला ऑप्शन, ठीक है। अब रिकॉर्ड वाला ऑप्शन देख लिया ना, यहाँ पे सब कुछ, यहाँ पे ये चीज़ देख लिया आपने, ठीक है। यहाँ पे अब क्या करेंगे हम, ठीक है, अब इसको ध्यान से देखना है जो डेट टाइम है ये सब, ठीक है, इसको देख लिया आपने, क्लोज करते हैं इसको, इसको क्लोज किया। अब आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे एनालाइज में जाओगे, यहाँ पे रिकॉर्ड में थे, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिलेक्ट डेट पॉइंट, यहाँ पे इसको कस्टमाइज करेंगे। यहाँ पे कस्टमाइज करोगे तो आपको क्या चीज़ नहीं दिखेगा, जब रिकॉर्ड करोगे तभी आपको पता लगेगा। जैसे मान लो यहाँ पे डी सेलेक्ट करता हूँ और इसमें से एक ही चीज़ यहाँ पे लेंथ, मेरा लेंथ मैं चाहता हूँ कि मेरा सिर्फ लेंथ दिखे, बाकी कुछ नहीं। और एक चीज़ मैं एक और कर देता हूँ, काउंट, काउंट वाला नहीं रहने देता हूँ, रूलर यहाँ पे लेवल को सिलेक्ट कर लेता हूँ, फिर ओके करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इमेज में जाता हूँ, एनालाइज पे क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पे रिकॉर्डिंग ऑन करता हूँ इसकी, ठीक है। इसको पहले डिलीट कर देते हैं तभी आपको समझ आएगा। अब यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हो, एक है, एक मैंने छोड़ा हुआ है। आपने क्या किया था, यहाँ पे इमेज में गया था, एनालाइज के अंदर गया था, यहाँ पे सिलेक्टेड पॉइंट के अंदर गए थे ना, इसमें दो ऑप्शन हमारे पास सेलेक्ट है ना, ओके किया था ना। तो उसके बाद यहाँ पे कुछ भी रिकॉर्डिंग करती हो, जैसे मान लो इसकी लेंथ जो है, इसका विद मैं जो है फिर से नाप रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे नापा, ठीक है, इसको रिकॉर्ड कर लिया। अब रिकॉर्ड कर लिया तो इसमें क्या आ रहा है, मैंने दो चीज सेलेक्ट की थी, एक लेवल्स और एक है लेंथ। अब देखिए बाद मेरा डेट टाइम डॉक्यूमेंट ये कुछ नहीं दिखा रहा है, ये सब ब्लैंक एरिया हो गया, ब्लैंक हो गया, बस मेरा लेंथ दिखा रहा है। इस तरह से आप क्या क्या मतलब नहीं मतलब रिकॉर्डिंग जो पैनल है उसके अंदर आप क्या क्या रिकॉर्ड कर रहे हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो कि आप कौन कौन सी चीज़ सिलेक्ट रिकॉर्ड करना चाहते हो यहाँ पे, तो उनको टिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे फिर से सिलेक्ट ऑल कर देता हूँ और फिर ओके करता हूँ। तो अब यहाँ पे रिकॉर्ड करूँगा तो यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे रिकॉर्ड मैनेजमेंट करूँगा तो पूरी चीज़ आने लगी, सारी रिकॉर्ड होने लगी, ठीक है। इस तरह से इसको यूज कर सकते हो, ठीक है, और इसको सेव भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, वहाँ पे काउंट टूल, ये काउंट टूल क्या है अभी पता करते हैं। आपने कोई चीज़ काउंट करनी है, जैसे मान लो इमेज में गए एनालाइज और काउंट करनी है, तो मैंने यहाँ पे एक, ठीक है, काउंट कर दी, और इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हो बारी बारी, ठीक है। यहाँ पे रेड सेलेक्ट किया, फिर यहाँ पे इसको दो काउंट कर लिया, यहाँ पे फिर से कलर सेलेक्ट किया, ठीक है, यहाँ पे तीन काउंट कर लिया इसको, और यहाँ से फिर से एक और कर, एक और बार कलर सेलेक्ट किया, फिर इसको चार काउंट कर लिया। इस तरह से आप चीज़ों को काउंट कर सकते हो अलग अलग, इसका कलर भी चेंज कर सकते हो बारी बारी, सब में चेंज होगा। अब यहाँ पे काउंट ग्रुप, यहाँ पे रीनेम वगैरह रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे इसकी भी रिकॉर्डिंग कर सकते हो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे रिकॉर्डिंग पे, यहाँ पे इसकी भी रिकॉर्डिंग हुई। जैसे काउंट किया, यहाँ पे देखिए चार, यहाँ पे एक दो तीन चार, ये चार चीज़ें हमने काउंट की, तो यहाँ पे काउंट में आपके चार चीज़ें आ गई, ठीक है, ठीक है। अब हमारा अगला ऑप्शन आता है, यहाँ पे, यहाँ पे जाते हो तो अगला ऑप्शन हमारा है प्लेस स्केल मेकर। ये क्या है, यहाँ पे जैसे क्लिक करते हो तो इस तरह का एक लेंथ है, यहाँ पे वन फिल होगा आपका, यहाँ पे वन फिल होगा, ठीक है। आप यहाँ पे यहाँ पे जितना भी फिल करते हो तो वो आपका पाँच सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है, समझे। आप जितना भी यहाँ पे रकम फिल करोगे, जैसे मान लो यहाँ पे मैंने तीन किया, ये मेरा तीन से मल्टी, ये तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि पंद्रह सेंटीमीटर के लेंथ हो जाएगा मेरा ये, ठीक है। और उसका साइज यहाँ से फॉन्ट साइज भी बढ़ा सकता हूँ, यहाँ से मैंने यहाँ से बहत्तर पूरा ही सिलेक्ट कर दिया, ठीक है। वहाँ पे यहाँ पे आप यहाँ पे फॉन्ट जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, मैंने एरियल ले लिया, फिर ओके किया। मैंने अब ओके किया तो आप देखोगे एक लाइन आ गई यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे पंद्रह सेंटीमीटर के नीचे लाइन आ गई, ठीक है। यहाँ पे नीचे देखोगे पंद्रह सेंटीमीटर के नीचे लाइन आ गई, ठीक है। इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हो, ठीक है। कहीं भी कितने मीटर के सेंट, जितने मीटर, जितने मर्जी सेंटीमीटर की लाइन लगानी है आप इसे यूज कर सकते हो। अगर यहाँ पे दोबारा जाकर क्लिक करोगे तो रिमूव करोगे तो फिर से यहाँ पे फिल करने का ऑप्शन देगा। अब यहाँ पे टेक्स्ट पोजीशन आप बता सकते हो कहाँ पर है, bottom top and black and white colour आप यहाँ से चूज कर सकते हो। यहाँ पे करियर मैं इस बार फिर से सिलेक्ट करता हूँ और फॉन्ट साइज बढ़ा देता हूँ यहाँ पे तीस, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे फॉन्ट साइज बढ़ाया तो ये देखिए इसका साइज भी कम हो गया, ठीक है। इस तरह से आप इसमें स्ट्रेट लाइन खींच सकते हो। किसी को स्केलिंग वगैरह करनी है तो इस तरीके से आप इसका यूज करके आप स्केलिंग अच्छी तरह कर सकते हो। आज के वीडियो में हमारा जो एडिट मेनू कंप्लीट होता है और हम आगे शुरू करेंगे जो एडिट मेनू का हमारा कुछ ऑप्शन रहते थे उनको आज उनको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो गाइस आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी, कुछ ना समझ आया होगा तो कमेंट में ज़रूर बताना ताकि हम आगे और भी अच्छे से आपको समझा सके। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.